मूवी स्टार्ट होती है Superman के एनिमी Lex Luthor से, जो कि न्यूज़ चैनल्स पर Superman की बढ़ती हुई पॉपुलैरिटी से बहुत ज़्यादा जेलस फील कर रहा था। Superman हर एक की बहुत ज़्यादा मदद करता था और इसी वजह से जगह जगह पर उसके बहुत ज़्यादा फ़ैन बन चुके थे। पर ये बात Lex Luthor को बहुत बुरी लग रही थी। इसके साथ ही सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं लुइस लेन को, जो कि एक न्यूज़पेपर एजेंसी में काम करती है। यहाँ पर उसने Lex Luthor के बारे में एक बहुत बड़ी सी रिपोर्ट लिखी थी। जब वो अपने एडिटर हेड के पास जाती है तो वो मना कर देता है उसको पब्लिश करने से और लुइस को बताता है कि ये Lex Luthor एक बहुत ही फ़ेमस आदमी है और यहाँ सिटी में बहुत अच्छे काम भी करता है तो उसके अगेंस्ट हम कुछ पब्लिश नहीं करेंगे। अब ये बात जिमी भी सुन लेता है, जो यहाँ का ही एक और जर्नलिस्ट था और लुइस लेन का फ्रेंड भी। इस न्यूज़पेपर कंपनी में हम देखते हैं क्लार्क केंट को, जो कि बेसिकली Superman है और एक नॉर्मल लाइफ गुजारने के लिए उसने अपनी आइडेंटिटी सबसे छुपा कर रखी है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि एक माइन में Lex Luthor के कुछ आदमी काम कर रहे हैं। यहाँ पर इनको एक हिडन स्पेसशिप मिलती है। दूसरी तरफ़ Superman अपने घर पर था। यहाँ पर हम लुइस लेन को भी उसके साथ ही देखते हैं। उसको ये नहीं पता था कि Superman ही क्लार्क केंट है। Superman को इस बात का बहुत डर लगता था कि अगर उसकी आइडेंटिटी पता चल गई तो शायद लुइस लेन भी किसी खतरे में आ जाए। वो बहुत बार पूछती थी कि मुझे अपनी रियल आइडेंटिटी बता दो। पर Superman ने उसे कभी भी ये नहीं बताया। वो बहुत ही ज़्यादा डरता था कि लुइस किसी खतरे में ना पड़ जाए। दूसरी तरफ़ उस माइन के अंदर जो स्पेसशिप थी, उसमें से एक बहुत बड़ा सा हाइपर एक्टिव मॉन्स्टर बाहर निकलता है, जिसका नाम Doomsday था। वो स्पेसशिप से बाहर निकलते साथ ही अपने सामने आने वाले हर इंसान जानवर को मार रहा था। आहिस्ता आहिस्ता ये Doomsday अब सिटी की तरफ़ आने लगा था और अपने रास्ते में जो भी इसको रोकने के लिए आता था, उसे मार देता था। ऐसे ही यहाँ पर मिलिट्री भी पहुँच गई थी, बट किसी भी चीज का असर Doomsday पर हो नहीं रहा था। अब जैसे ही Superman को ये न्यूज़ पता चलती है, वो भी Doomsday को रोकने के लिए पहुँच जाता है। Superman की हर तरह की कोशिश के बाद भी Doomsday रुक नहीं रहा था। यहाँ पर इन दोनों के बीच में एक बहुत ही बुरी किस्म की फाइट होती है। Doomsday बहुत बुरे तरीके से Superman को मारता है। अब लुइस लेन भी अपने फ्रेंड के साथ आ जाती है इस सब को रिपोर्ट करने के लिए। वो एक हेलीकॉप्टर में इस सब को रिकॉर्ड कर रही थी और जैसे ही Doomsday ये देखता है, वो उनके प्लेन के ऊपर हमला कर देता है। ये सब देखकर Superman उनको बचाने के लिए भागता है। वो उन सबको तो बचा लेता है, लेकिन इसके बाद Doomsday से फिर लड़ाई शुरू हो जाती है। इन दोनों की लड़ाई हर एक की तरह Lex Luthor भी देख रहा था। अब एंड में Superman Doomsday को तो डिफीट कर ही देता है, पर इस सब में वो इतना ज़्यादा जख्मी हो जाता है कि एंड में Superman की भी डेथ हो जाती है। इस सारी न्यूज़ को तो हर जगह पर टेलीकास्ट किया जा रहा था। इसके बाद हम देखते हैं कि पूरे सिटी में एक बहुत बड़ा सा फ्यूनरल होता है, जहाँ पर हर कोई आता है। यहाँ पर इवन के Lex Luthor भी आया था।
अपना ट्रिब्यूट देने के लिए। Superman की डेथ के बाद लुइस लेन का भी काम में दिल नहीं लग रहा था। ऐसे तो क्लार्क केंट भी काम पे नहीं आ रहा था और किसी को पता ही नहीं था कि रीजन क्या है। आहिस्ता आहिस्ता सिटी में क्राइम रेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और लुइस लेन भी Superman की मॉम के पास जाती है और उनको बताती है कि हम दोनों रिलेशनशिप में थे। जिमी को एक और न्यूज चैनल से ऑफर आती है और वो उसे ज्वाइन कर लेता है। Lex Luthor की असिस्टेंट को पता चल जाता है कि Doomsday के रिलीज होने में Lex Luthor का ही काम था और वो सारे उसी के आदमी थे जो कि माइन में जाकर उस स्पेसशिप को ढूंढ रहे थे। इस सब के बाद Lex Luthor अपनी असिस्टेंट को मार देता है ताकि ये न्यूज कहीं पब्लिक में पता ना चल जाए। दूसरी तरफ एक विलन जिसका नाम टॉय मैन था, उसने एक स्पाइडर जैसी मशीन बनाकर सिटी के काफी बच्चों को किडनैप कर लिया था। वो काफी ज्यादा पैसा चुरा कर भागना चाहता था और वहाँ के लोगों का ध्यान चेंज करने के लिए उसने बच्चों को किडनैप कर लिया था। पर यहाँ पर लुइस लेन किसी तरीके से पहुँच जाती है और वो एक एक करके हर बच्चे को बचा रही थी। जब आखिरी बच्चे को बचाने वाली थी तो टॉय मैन उसे वहाँ से धक्का देकर नीचे गिराने लगता है, पर यहाँ पर अचानक से Superman कहीं से आ जाता है और लुइस लेन को बचा लेता है। Superman को एक बार फिर से देखकर सारी सिटी के लोग बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं। लुइस लेन तो बहुत ही ज्यादा हैरान थी, बचने के बाद भी उसे कुछ ठीक नहीं लग रहा था। वो फिर सोचती है कि शायद इतना सब कुछ होने के बाद Superman के कुछ चीजें ठीक से याद ना हो। नेक्स्ट डे ही Superman Lex Luthor से मिलने के लिए जाता है उसकी बिल्डिंग में। वहाँ पर उसे Lex Luthor की आवाज आ रही थी, जिसको फॉलो करते करते वो एक chamber में पहुँच जाता है। वहाँ पर Lex Luthor भी था। उसके पास क्रिप्टोनाइट रिंग थी, जिसकी वजह से वो Superman को बहुत ज्यादा मारता है। यहाँ पर पता चलता है कि ये तो रियल Superman है ही नहीं और इसे Lex Luthor ने ही बनाया था। उसने Superman के डीएनए और सेल से ही Superman क्रिएट किया था और साथ ही हमें पता चलता है कि उसने Superman की बॉडी को भी अलग से प्रिजर्व किया है। यहाँ पर लेक्स को पता ही नहीं था कि Superman अब भी जिंदा है। अगले दिन हम देखते हैं कि लुइस लेन एक पार्टी में जाती है जहाँ पर उसे जिमी भी नजर आता है। वो उसके पास जाकर उसे दोबारा से अपनी ही कंपनी को ज्वाइन करने का बोलती है, बट वो मानता नहीं है। इसके साथ ही वो उसे शेयर करती है कि Superman वापस आ गया है, बट बहुत ही ज्यादा बदला बदला है। अब जब Lex Luthor देखता है Superman को तो वो अपने chamber में ही नहीं था। पता चलता है कि ओरिजिनल Superman को उसके ही असिस्टेंट ने वहाँ से छुड़ा लिया था और अब वो अपने chamber में सेफ है। दूसरी तरफ हम देखते हैं नकली Superman को, जिसको जब पता चलता है कि टॉय मैन की वजह से एक बच्चे को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है तो वो बहुत ज्यादा गुस्से में आता है। उसका बिहेवियर बहुत ही ज्यादा चेंज हो जाता है और वो टॉय मैन को बहुत ज्यादा मारता है, यहाँ तक कि एक बहुत ही ऊंची हाइट से उसे नीचे गिरा देता है, जिसकी वजह से टॉय मैन की ऑन द स्पॉट डेथ हो जाती है।
और ये देखकर सारे लोग बहुत ही ज्यादा हैरान होते हैं, क्योंकि Superman ने आज तक किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाया था। जब ये सारी बात लुइस लेन को पता चलती है तो उसका शक और भी पक्का हो जाता है कि ये Superman हो ही नहीं सकता। इसके साथ ही Superman की मॉम को भी बहुत ज्यादा शौक लगता है। उनका बेटा तो हर एक की मदद करता था और अब वो ऐसे किसी को हर्ट बिल्कुल भी नहीं कर सकता। जब सारी पुलिस आकर Superman को कहती है कि अपने आप को हमारे हवाले कर दो, तो वो उनकी बात नहीं मानता, बल्कि अपनी हीट विजन से उनके वेपन्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। ये बात सबके लिए ही बहुत ज्यादा शॉकिंग थी कि Superman इतना ज्यादा चेंज कैसे हो गया। दूसरी तरफ जो रियल Superman था उसको स्लोली अब होश आने लगा था और उसको सारी बात समझ आ गई थी कि कैसे Lex Luthor ने उसका एक क्लोन बना लिया है। अब नकली Superman को Lex Luthor अपने पास बुलाता है और बहुत ज्यादा डांटता है कि तुमने मेरे बताए बगैर कैसे टॉय मैन को मार दिया, मैंने तुम्हें तो सिर्फ अपने काम के लिए बनाया है, तुमने किसी को ऐसे नुकसान क्यों पहुंचाया। वो बिल्कुल भी नहीं चाहता था कि किसी को शक हो कि ये रियल Superman नहीं, पर अब तो ये क्लोन भी उसकी बात नहीं सुनता और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। Lex Luthor उसको ऑर्डर देता है कि रियल Superman की डेड बॉडी को कहीं से ढूंढ के लेकर आओ। यहाँ पर नकली Superman बहुत गुस्से में था। वो एक सैलून में जाकर अपने ब्रेन के अंदर से वो सेल निकाल देता है जो कि Lex Luthor ने उसमें डाला था। इतनी देर में Lex Luthor के पास लुइस लेन आती है। यहाँ पर वो उसे बताती है कि मैंने अपनी न्यूज़पेपर कंपनी को छोड़ दिया है। वो सब कुछ ये इसलिए कर रही थी ताकि किसी तरीके से Lex Luthor उसको सारी सच्चाई बता दे। यहाँ पर Lex Luthor उसके पास आता है और इसी सब के बीच में लुइस लेन उसे बेहोश कर देती है, जिसके बाद वो फौरन जिमी को बुलाती है ताकि वो कैमरे के साथ यहाँ पर पहुँचे। वहाँ का सारा प्रूफ वो इकट्ठा करने लग जाती है। जब यहाँ पर जिमी पहुँचता है तो उनको पता चलता है कि Lex Luthor की तो एक बहुत ही बड़ी प्लान चल रही है। यहाँ पर एक रूम में उनको बहुत सारे क्लोन्स नजर आते हैं। ये सब के सब Superman के ही क्लोन्स थे। बेसिकली Lex Luthor एक Superman की आर्मी तैयार करने लगा था ताकि वो सारे उसके हुक्म को मान सके। अचानक से Lex Luthor भी उठ जाता है और वो उन पर अटैक करने लगता है, बट यहाँ पर नकली Superman पहुंच जाता है। अब वो Lex Luthor के कंट्रोल में तो था ही नहीं। इसके बाद Lex Luthor उसे बचकर उसी chamber में जाता है ताकि किसी तरीके से उसको वहाँ पर ला सके और क्रिप्टोनाइट से मार सके। पर इस बार clone superman को उसकी ये बात पता थी। नकली Superman Lex Luthor को उस पूरे chamber के साथ ही बिल्डिंग से बाहर गिरा देता है। बाकी सारे लोगों को लगता था कि Lex Luthor यहाँ का एक बहुत ही फेमस आदमी है और Superman उसे इस तरह से ट्रीट कर रहा है, ये किसी को भी समझ नहीं आ रही थी। जिसके बाद सारी मिलिट्री तैयार हो जाती है Superman पे अटैक करने के लिए। दूसरी तरफ जो ओरिजिनल Superman था वो पूरी तरह से तैयार कर रहा था खुद को ताकि इस सबसे डील कर सके। बहुत ज्यादा डे लाइट लेने की कोशिश भी कर रहा था, पर उसकी स्ट्रेंथ अभी भी पूरी नहीं हुई थी। पर जैसे ही उसे पता चलता है कि सिटी में बहुत अफरा तफरी मच रही है, वो फौरन प्लान करता है कि अब मुझे चले जाना चाहिए। वो अपना सोलर सूट पहन लेता है ताकि जितनी ज्यादा सोलर लाइट वो एब्जॉर्ब करेगा उतना ही वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। Superman अपने साथ क्रिप्टोनाइट गन को भी लेकर जाता है ताकि उस clone superman को हरा सके। यहाँ पर अब Superman पहुँच चुका था सिटी में और इन दोनों की लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पर मिलिट्री बहुत ही ज्यादा कंफ्यूज हो गई थी कि रियल Superman कौन सा है और नकली कौन सा है। इसी फाइट के दौरान वो क्रिप्टोनाइट गन तो Superman के हाथ से गिर जाती है, जो कि जिमी और लुइस लेन देख लेते हैं और उस गन को लेने के लिए उसके पीछे भागते हैं। इन दोनों की लड़ाई के बीच में अभी भी रियल Superman काफी वीक था और वो बहुत बुरी तरीके से हार भी रहा था। इतनी देर में लुइस लेन उस गन के साथ पहुंच जाती है और वो उस गन के साथ अटैक करती है clone superman के ऊपर, जहाँ पर उसका इफेक्ट होने लगता है। यहाँ पर इससे पहले कि वो मर जाता, वो मरने से पहले ओरिजिनल Superman को बताता है कि इस सिटी का ख्याल रखना। यहाँ पर हमें पता चलता है कि ये clone superman भी बुरा नहीं था, लेकिन उसमें कुछ कुछ बुराई रहती थी। इसके बाद बिल्कुल एंड में हम देखते हैं कि सिटी बिल्कुल ठीक हो गई है और Superman ने भी अपनी क्लार्क केंट वाली आइडेंटिटी लुइस लेन को बता दी है, जिसके बाद वो बहुत ज्यादा खुश होती है और ये मूवी ऐसे ही एंड हो जाती है।